Aslamo Alikum, cookandcooking channel में आप सबको खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह के फजल से मैं भी खैरियत से हूँ। तो आज की जो मैं रेसिपी लेकर आई हूँ वो Eid Special Recipe है, Eid Special Sewiyan की रेसिपी है। बगैर दूध डाले दूध की सवैयाँ कैसे बनानी है, कैसे इनके टेस्ट को बहुत ही मज़े का बनाना है, तो क्या आपको बार बार एक बार आप बनाओगे बार बार खाने को दिल करेगा। तो इनको कैसे बनाना है, बनानी बहुत ही आसान है, झटपट से बन जाती हैं। तो जब बनाने से पहले आपसे हम रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियो को आपने फुल वॉच करना, लाइक ज़रूर कर देना है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ देखिए मैंने बारीक सवैयाँ जो है उनका एक पैकेट ले लिया है। तो बारीक सवैयाँ आपने लेनी है। तो यहाँ मैंने एक देगची ऊपर रख दिया, तो उस पर मैं दो चम्मच जो है वो देसी घी के ऐड कर दूँगी। तो आप दूसरा भी घी ऐड कर सकते हैं, लेकिन अगर देसी है तो ये ऐड कर दें, इससे फ्लेवर जो है वो ज़्यादा मज़े का आता है। तो यहाँ देखिए मेरे पास छोटी इलायची है, इसको भी ऐड कर दूँगी। तो ये देखिए अब मैं सवैयाँ जो है वो आपने बारीक बारीक कर लेनी है, तोड़ लेनी है पैकेट के अंदर ही। तो इसमें ऐड कर दूँगी, जो ज़रा थोड़ी सी अगर बड़ी हैं तो चम्मच की मदद से यहाँ भी तोड़ लें। तो इनको आपने ड्राई रोस्ट कर लेना है। ये वैसे ऑलरेडी रोस्ट हुई होती है, लेकिन थोड़ा सा आपने और इनको रोस्ट करना है। तो यहाँ मैंने बादाम कट करके इसमें ऐड कर दिए हैं। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट है और है आप वो भी ऐड कर सकते हैं। तो अब उसको भी मैंने ड्राई रोस्ट कर लिया, बादामों को और सवैयों को हो चुकी हैं। तो अब इसमें आधा कप जो है चीनी में डाल रही हूँ अकॉर्डिंग टू टेस्ट। मीठा मेरा बिल्कुल परफेक्ट था। तो यहाँ देखिए वन एंड हाफ कप जो है मैं पानी का ऐड कर दूँगी। तो जो हाफ़ कप है उसमें दो चम्मच कम ही है पानी के। तो ये देखिए पानी आपने इतना डाला जितना मैंने डाला है। सवैयाँ इसमें नज़र आनी चाहिए थोड़ी थोड़ी सी। तो ये देखिए तीन से चार मिनट इसको हो चुके हैं दम वाली हीट पर। तो अब इसको मैं एक चम्मच जो है इसमें डेसिकेटेड खोपरा जो है वो ऐड कर दूँगी। इसको ऐड करने के बाद भी आपने दो से तीन मिनट इसको दम पे रखना है। तो ये देखिए अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है, पानी इसका खुश्क हो चुका है। अब सीक्रेट इंग्रेडिएंट इसका जिसके जिसको डालने से आप बिल्कुल दूध जैसे सवैयाँ बनेंगी वो है मिल्क पैक की क्रीम। तो क्रीम आप डालेंगे तो बहुत ही मज़े का टेस्ट आएगा, बगैर दूध डाले दूध की सवैयाँ बनेंगी। तो अगर आपके पास ये क्रीम नहीं है तो आप मलाई जो है दूध के ऊपर ताज़ी मलाई आती है उसको फेंट कर उसको भी अच्छे तरीके से डाल सकते हैं। तो ये देखिए सारी ही मलाई जो है एक पैकेट में एक पैकेट क्रीम का मैंने डाला है सवैयों के एक पैकेट में। तो मलाई का तो ये क्रीम जो है वो सारी ऐड कर दूँगी। डालने के बाद यहाँ देखें आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और मेरी वीडियो को प्लीज़ आपने फुल वॉच करना है, लाइक ज़रूर कर देना है। तो ये देखिए अच्छी तरीके से मैंने मिक्स कर लिया है खीर उसको क्रीम को। तो अब जो है मिक्स करने के बाद तीन से चार मिनट मैंने इसको मज़ीद दम पर रखा, बिल्कुल स्लो हीट पर। यहाँ देखिए माशाल्लाह से सवैयाँ हमारी खिली खिली सी बनकर ये देखिए बिल्कुल रेडी हैं, बहुत ही मज़ेदार। आप चाहें जो भी आप ड्राई फ्रूट इसमें और ऐड करना चाहते हैं, किशमिश जो भी है वो आप ऐड कर, कर सकते हैं। तो यहाँ सवैयाँ जो है हमारी बहुत ही मज़ेदार माशाल्लाह से रेडी हो चुकी हैं। आप एक बार बनाकर मेहमानों को दें, बच्चों को दें, बार बार ही आपसे फरमाइश करेंगे और ईद पर स्पेशल ये लाज़मन बनाएँ। तो चलिए अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मेरी वीडियो को लाइक कर लें और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब शेयर भी करें। तो मिलते हैं आपको अगली मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए cookandcooking channel की तरफ से अल्लाह हाफिज़।